ओपन ऑर्गन पाइप बेटा कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ भी क्या बनेगा? एंटी नोड, यहाँ भी क्या बनेगा? एंटी नोड। और किसका एंटी नोड है बेटा ये? डिस्प्लेसमेंट का, है ना। सभी को समझ में आ रहा है कि ओपन एंड पे क्या बनता है, बार बार बताने की जरूरत ही नहीं मेरे ख्याल से। डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड और प्रेशर का नोड एंड वाइस वर्सा, ठीक है। क्लोज एंड पे समझ ही गए, अब तो क्लोज एंड है भी नहीं आखिर, ठीक है। चलो फंडामेंटल टोन, तो बेटा फंडामेंटल टोन में यहाँ भी एंटी नोड होगा, यहाँ भी एंटी नोड होगा। अब बेटा दोनों एंटी नोड कैसे हो सकते हैं, बीच में कहीं नोड होगा तभी तो दो एंटी नोड कैसे बन सकते हैं ऐसे खुले खुले। तो यहाँ बीच में एक नोड ले लिया मैंने, राइट। ये लेंथ हो गई एल। अब बेटा ये कितना होगा? लैम्डा बाई फोर, ये कितना होगा? लैम्डा बाई फोर, तो ये कितना हो गया? Two lambda by four, right, है ना। So two lambda by four बराबर एल, यहां से लैम्डा कितना हो गया? Four L by two, right, या टू एल बोल सकते हैं सीधा। बेटा फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी? वी बटे लैम्डा, सो वी बटे टू एल। तो ये हो गई बेटा इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी या फर्स्ट हार्मोनिक कितनी? वी बटे टू एल। तो ओपन में वी बटे टू एल आता है, क्लोज्ड में वी बटे फोर एल आता है। अब ये बात यहीं की यहीं याद हो जाए तो बेटर है। क्लोज में क्या आता है? वी बटे फोर एल, और ओपन में क्या आता है? वी बटे टू एल फंडामेंटल। कैसे याद रखेंगे सर? बड़ा आसान है, देखो बड़ा आसान है। ओपन में क्या आता है? वी बटे क्या आ रहा है? टू एल, और क्लोज्ड में क्या आ रहा है? वी बटे फोर एल, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। बेटा ओपन ऑक्सीजन, ओपन देखो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की बेटा कितने बॉन्ड बनाता है? डबल बॉन्ड बनाता है, तो ओ के डबल बॉन्ड, इसकी वैलेंसी कितनी हो गई? टू, तो यहाँ टू लगा दिया। क्लोज्ड कार्बन से स्टार्ट हो रहा है, बेटा कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है? चार बॉन्ड बनाता है, तो नीचे फोर एल आ गया। याद रहेगा, वरना हमेशा कंफ्यूज रहोगे, ठीक है। ओपन, ओपन में क्या? वी बटे टू एल, तो ओपन ओ से स्टार्ट हुआ, ऑक्सीजन के कितने बॉन्ड बनाता है? दो बॉन्ड, वैलेंसी टू है तो टू एल लगा दिया, केमिस्ट्री जोड़ दी थोड़ी सी। क्लोज की बात करें बेटा, सी से स्टार्ट हुआ, कार्बन की वैलेंसी चार है तो नीचे चार एल लगा दिया। क्लियर, ठीक है। तो वी बटे टू एल इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। आगे बढ़े, ठीक है। चलो अब आया फर्स्ट ओवरटोन, जरा फर्स्ट ओवरटोन देखते हैं। यहां पे एंटी नोड, यहां पे एंटी नोड। पहली बार यहां पे एक ही नोड था, अब दो नोड लाने पड़ेंगे, तो एक नोड ये ले लिया मैंने, एक नोड ये ले लिया मैंने, ठीक है। दो नोड तो लाने ही पड़ेंगे भाई।
ठीक है, ट्र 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 ट्र, ये बनेगी कहानी। लेंथ हो गई एल बेटा, lambda by four, lambda by four और ये दो लैम्डा बाई फोर, यानी चार लैम्डा बाई फोर मुझे दिखाई पड़ रहे हैं। मेरे को तो चार लैम्डा बाई फोर दिखाई पड़ रहे हैं। Lambda by four, lambda by four, lambda by four, lambda by four, तो मेरे को दिख गए चार लैम्डा बाई फोर। चार लैम्डा बाई फोर बराबर एल, तो लैम्डा किसके बराबर हो गया? एल के बराबर हो गया। फ्रीक्वेंसी कितनी होगी बेटा? वी बटे लैम्डा, लैम्डा एल के बराबर, तो वी बटे एल है। ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। टू we बटे टू एल, वी बटे टू एल बेटा क्या थी? फर्स्ट हार्मोनिक, तो ये कितनी हो जाएगी? सेकेंड हार्मोनिक, है ना। तो बेटा यहाँ पे आप देख रहे हो first overtone is equals to second harmonic, तो यहाँ पे आपको सेकेंड हार्मोनिक मिलती है। ओपन इज ओपन, ओपन में सब है, इवन भी है ऑड भी है। क्लोज थोड़ा कंजूस था, वो सिर्फ क्या देता था? ऑड हार्मोनिक्स देता था। ओपन में सब है बेटा, इवन हार्मोनिक भी मिलेगी और ऑड हार्मोनिक भी मिलेगी, पर क्लोज में सिर्फ क्या मिलती है आपको? क्लोज में क्या मिलती है? सिर्फ ऑड हार्मोनिक। तो two F, first overtone is two F one, जो एक्सपेक्टेड होता है हमें। चलो सेकंड ओवरटोन भी चेक कर लेते हैं एक बार। यहाँ पे एंटी नोड, यहाँ पे एंटी नोड। अब बीच में कितने नोड आ जाएँगे बेटा? यहाँ दो थे, यहाँ तीन लाने पड़ जाएँगे, एक दो तीन, ठीक है। ये ऐसा बनेगा, lambda by four, two lambda by four, two lambda by four, lambda by four, दो दो चार एक पांच, तो पांच लैम्डा बाई फोर मेरे को दिख रहे हैं। गलत है क्या कुछ? दो दो चार एक पांच एक छह दिख रहे हैं, बल्कि सॉरी छह लैम्डा बाई फोर है ना, तो six lambda by four I can see. Six lambda by four is equals to L, lambda is equals to four L by six, right. Two से कट जाएगा टू एल बाई थ्री। तो बेटा यहां से F is equals to V बटे lambda, lambda is two L by three. ध्यान देखो बेटा F क्या आ गया, थ्री टाइम्स ऑफ V बटे टू एल, और V बटे टू एल क्या है बेटा? ओपन की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। सो F second overtone कितना हो गया? Three times of F one. First overtone क्या था? Two F one, second overtone three F one, third overtone four F one. इसमें ऑड हार्मोनिक भी है और इवन हार्मोनिक भी है।
ठीक है, odd and even harmonics both present. Harmonics in open organ pipe, तो बेटा इसमें तो सभी हैं। फंडामेंटल की बात करें हम, फर्स्ट हार्मोनिक, ठीक है, एफ वन अपना कितना है, वी बटे टू एल, ये अब आपको याद रखना है, याद रहेगा। ओपन में क्या है, टू एल है, ऐसे याद रखोगे। ओपन में टू, ऑक्सीजन की वैलेंसी टू होती है, क्लोज में चार, कार्बन की वैलेंसी चार होती है। दूसरी बात बेटा यहाँ पे एफ फर्स्ट ओवरटोन कितना है, सेकेंड हार्मोनिक है। एफ सेकेंड ओवरटोन क्या है, थर्ड हार्मोनिक हो जाएगा, है ना। एफ थर्ड ओवरटोन क्या हो जाएगा, फोर्थ हार्मोनिक हो जाएगा। यानी एफ एनथ ओवरटोन बेटा क्या हो जाएगा, N plus one th harmonic हो जाएगा। क्लियर है? First overtone is second harmonic, second overtone is third harmonic, third over fourth harmonic, nth क्या हो जाएगा, N plus one into F one. दो हजार तेरह, if we study the vibration of a pipe open and, ये आप खुद से बताएँ मुझे, आप बताइए, मैं नहीं हेल्प करूँगा। देखो इतनी देर पढ़ाया आपको कुछ समझ में आया कि नहीं। If we study the vibration of a pipe open at both ends, then which of the following statement is not true? इसमें से क्या सही नहीं है, है ना। Open, if we study the open at both ends, open end will be anti node. हाँ सही बात है, ओपन एंड पे क्या होता है, एंटी नोड होता है। Is not true. बेटा ध्यान से क्वेश्चन पढ़ लो, ये तो सही है, open end is anti node. Odd harmonics of the fundamental frequencies will be generated. बताओ ये गलत है कि सही है? बी बेटा ऑड तो जनरेट होंगी, मनाही थोड़ी ना है, ऑड भी होगी इवन भी होगी। गलत कैसे हुआ? ये थोड़ी ना लिखा है ओनली ऑड, ऑड जनरेट होंगी, यस होंगी, कई बच्चे बी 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 बोल रहे हैं, यहाँ ओनली ऑड लिखा है क्या? ऑड तो बनेगी ना, ऑड भी मिलेगी इवन भी मिलेगी। ये कह रहे हैं ऑड मिलेगी, हम कह रहे हैं हाँ मिलेगी। ओनली ऑड आर जनरेटेड लिखा होता तो गलत होता, ये तो करेक्ट है, ये भी करेक्ट है। बात समझे? Next, all harmonics of the fundamental frequencies will be generated, सही बात है, सारे हार्मोनिक्स जनरेट होते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ सही है। नेक्स्ट क्या है? Pressure change will be maximum at both ends. Pressure change, यहाँ पे डेल्टा पी कैसा होगा बेटा? Pressure change will be maximum. बेटा यहाँ पे क्या बनता है? यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड बनता है, इसका मतलब यहाँ प्रेशर का डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड बनता है, इसका मतलब यहाँ प्रेशर का नोड बनेगा, यानी यहाँ पे डेल्टा पी क्या होगा? Zero. Pressure change will be maximum at both ends, ये बेटा फॉल्स हो गया, बाकी सब ट्रू था।
क्लियर हुई बात? तो आंसर होगा आपका डी। बी वाला देख के तुरंत मार के भाग आते हैं, बोल रहा है ऑड हार्मोनिक्स ऑफ दी, हाँ भाई ऑड जनरेट होगी, इवन भी होगी, ओनली ऑड लिखता तो गलत होता है ना। चलो नेक्स्ट, समरी ऑर्गन पाइप, और समराइज करते हैं फिर सवाल करके आपको ब्रेक देता हूं पहला बढ़िया सा समरी ऑर्गन पाइप। चलो इस तरफ ले लेते हैं क्लोज्ड, इस तरफ ले लेते हैं ओपन, एक तरफ क्लोज्ड एक तरफ ओपन। तो क्लोज्ड की बात करें बेटा, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी सी यानी फोर एल, तो वी बटे फोर एल। ओवरटोन की बात करें बेटा, फर्स्ट ओवरटोन सीधा कहां पहुंच जाते हैं, three times of F one, clear है ना। सेकेंड ओवरटोन कहां पहुंच जाएंगे, फाइव टाइम्स ऑफ एफ वन, है ना। थर्ड ओवरटोन पे ये कहां पहुंच जाएंगे, सेवन टाइम्स ऑफ एफ वन, है ना। और एनथ ओवरटोन पे बेटा ये कहां पहुंच जाएंगे, बोलो, N plus, sorry two N plus one, N plus two लिख दिया मैंने, two N plus one into F one, right. Open की बात करें बेटा, ओपन में फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या है, ओ टू, सो वी बटे टू एल, ठीक है। फर्स्ट ओवरटोन की बात करें तो सेकंड हार्मोनिक, है ना। सेकंड ओवरटोन की बात करें तो थर्ड हार्मोनिक, एकदम सिस्टम से चल रहा है ये। थर्ड ओवरटोन की बात करें तो फोर्थ हार्मोनिक, एकदम सिस्टम से। और एनथ ओवरटोन की बात करें तो <clears throat> ये क्या है, N plus one th harmonic. ये क्या होते हैं, two N plus one th harmonic. Clear है, ये two N plus one th और वो एनथ। क्लियर है, आगे बढ़ा जाए। चलो सवाल 2015, अब दोनों पाइप को इन्वॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। क्या है, the fundamental frequency of a closed organ pipe of length 20 centimetre is equal to the second overtone of an organ pipe open on both ends. क्या बोल रहा है, the fundamental frequency of closed organ pipe, है ना, F one of closed organ pipe is equal to the second overtone of open of open organ pipe. The length of the organ pipe open at both ends, इसकी लेंथ नहीं पता बेटा। F one of closed, closed की वन कितनी होती है, क्लोज्ड मतलब कार्बन मतलब चार, तो ये हो जाएगी वी बटे फोर एल, और यहां पे सी लिख दे रहा हूं क्लोज्ड की length. Second overtone of open, बेटा ओपन तो खुला है, ओपन तो खुला है, उसमें सब अलाउड है। सेकेंड ओवरटोन मतलब थर्ड हार्मोनिक, सो थ्री, अच्छा, और ओपन में बेसिक थ्री टाइम्स ऑफ इसकी basic frequency, three F one of open, right? Three F one of open. और एफ वन ऑफ ओपन क्या होगा बेटा? वी बटे टू एल, ऑक्सीजन के डबल बॉन्ड, सो वी बटे four L C is equal to three V बटे टू एल ओपन। यहां से वी वी कैंसिल हो जाएगा, one upon four into length of closed is equal to three upon two into length of open. Two one जा टू, टू टू जा फोर। अपने को क्या दी है? क्लोज्ड की लेंथ दे रखी है बीस centimetre, so one upon two into twenty is equal to three upon length of open. तो लेंथ ऑफ ओपन हो जाएगा चालीस इंटू तीन, एक सौ बीस सेंटीमीटर। सभी का करेक्ट आया है सी। क्लियर? हाँ, ब्रेक दूंगा, पंद्रह मिनट का दे दूंगा, ठीक है, बट यहां एक, एक पार्ट खत्म करके जाते हैं ना, अभी एकदम बढ़िया टच फ्रेश बना हुआ है, फिर मजा नहीं आएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट। और अगला पार्ट अपने आप में इंडिपेंडेंट है, बीट्स पढ़ेंगे पूरी और डॉपलर इफेक्ट पढ़ेंगे, मजा आ जाएगा आपको। दो हज़ार अठारह, देखो लगातार सवाल आ रहे हैं यहाँ के। दो हज़ार अठारह में क्या आया, दोनों को मिलाया। बेसिक सवाल, the fundamental frequency in an open organ pipe, क्या बोल रहा है? फंडामेंटल यानी एफ वन किसका? ओपन का। The fundamental frequency in an open organ pipe, fundamental मतलब एफ वन है ना, is equal to the third harmonic of a closed organ pipe. क्या लिख रहा है? Is equal to the third overtone नहीं बेटा, ओवरटोन नहीं, third harmonic of closed. Third overtone नहीं बोला, थर्ड हार्मोनिक बोला बेटा। ओपन का एफ वन, ओपन मतलब two, V upon two length of open. Third harmonic बेटा, थर्ड हार्मोनिक लिखा तो थ्री एफ वन। जब ओवरटोन लिखे तब सोचो भी, हार्मोनिक का मतलब तो फंडामेंटल के कितने टाइम्स, थर्ड हार्मोनिक मतलब three times of F one of closed. खत्म बेटा। V upon two length of open, three times of F one of close. Close का एफ वन कितना होता है? चार आता है, है ना, क्लोज कार्बन चार valency, four length closed. V V बेटा कैंसिल हो जाएगा, one upon two into length of open, V V cancel, three upon four into length of closed. किसकी लेंथ दे रखी है? If the length of the closed organ pipe is बीस, क्लोज की लेंथ दी है बीस मेरे को, टू वन जा टू, टू टू जा four, one upon length of open, three upon two into length of closed is बीस। लेंथ ऑफ ओपन कितनी हो जाएगी बेटा? इधर गया, ये इधर गया, चालीस बटे तीन, थ्री वन जा थ्री, टेन, थ्री थ्री जा nine, ten, thirteen point three centimetre, thirteen point three centimetre. तो thirteen point two will be the correct option. Clear है? चले आगे बढ़े।
इसी में गलतियां होती हैं, इसको ध्यान से करना है एकदम। चलो नेक्स्ट करें। इसीलिए मैं कह रहा हूं practice sheet, practice sheet is must. Practice sheet में आपको सवाल मिलेंगे इसके और सारे, और उनको प्रैक्टिस कर करके ही आप स्ट्रांग बनोगे। चलो सवाल करते हैं 2016 क्या है? The second overtone of an open organ pipe, F second overtone of open organ pipe has the same frequency as the first overtone of a closed pipe. चलो भैया पहले तो इसको सॉल्व करना पड़ेगा। सेकेंड ओवरटोन ओपन, ओपन में क्या है बेटा? ओपन इज ओपन, ऐसे याद रखना है, याद ऐसे ही रखना है। ओपन इज ओपन, खुला है, उसमें इवन भी है ऑड भी है। सेकेंड ओवरटोन थर्ड हार्मोनिक, तो थ्री एफ वन ओपन। अब बेटा क्लोज्ड, क्लोज्ड में क्या कहानी है? सिर्फ ऑड हार्मोनिक्स होती है, है ना। तो फर्स्ट ओवरटोन यानी तीसरे पे पहुंच जाएंगे भाई, फंडामेंटल होता है F one, first overtone two N plus one. अब देखो फॉर्मूला मेरे को भी पता है, शायद तुम्हें याद रहे ना रहे, पर दिमाग में ये याद रहे क्लोज के अंदर क्या होता है यार, क्लोज के अंदर सिर्फ odd harmonic, first overtone third harmonic. So ये three F one of closed, बेटा थ्री थ्री कैंसिल हो गया। एफ वन ओपन का होता है वी बटे ओ मतलब ऑक्सीजन, टू लेंथ ओपन है ना, ऑक्सीजन के लिए डबल बॉन्ड। थ्री थ्री कैंसिल हो गया, F one of closed V बटे क्लोज कार्बन, कार्बन की चार valency, four length of closed, V V cancel. अपने को क्या दिया है? क्लोज्ड पाइप की लेंथ एल दे रखी है, ये लेंथ पता है अपने को, V V cancel, one upon two into length of open is equals to one upon four into length of closed L. Length of open निकालना है, टू वन जा टू, टू टू जा four, length of open is equals to two L आ रहा है यार मेरा तो, आपका भी टू एल आ रहा है क्या? सभी का टू एल, मतलब करेक्ट है हम सब, बहुत बढ़िया।